चैय मातादी दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में तोस्तो आज की राशी धनूराशी के लोगों के लिए बेहद खास होने वाली है क्योंकि इस राशी में इस वीडियो में हम जानेंगे कि धनूराशी की जोड़ी कौन-कौन सी राशी वाले लोगो को दबा दे और जुड़ जाए हमारे चैनल के साथ तो दोस्तो धनूराशी की हम बात कर रहे हैं और काफी सारे लोगों के कमेंट भी आए हुए थे कि धनूराशी की आप बताएं किस के साथ जोड़ी अच्छी होगी तो ये जोतिस के आधार पर है कि धनूराशी की जो जो होते हैं वो काफी आदर्शवादी होते हैं उदार हिर्देवाले होते हैं और काफी हसमुक भी होते हैं यानि मजाक या प्रवर्थी के होते हैं यह स्वेतंतरता पसंद करते हैं और खुले माहौल में रहना इनको पसंद होता है बंदिशें बहुत कम इनको पसंद होती है तो सबसे पहली जो राशी की हम बात करने वाले हैं वो है मेश राशी की धनू राशी की मेश राशी के साथ जोड़ी कैसी रहेगी तो देखें मेश और धनू बहुत योग्य जोड़ी बना सकते हैं क्योंकि ये दोनों ही अग्री तत्वगी राशिया हैं धनू राशी भी और मेश रासी की हो तो कैसी जोड़ी होगी देखे मेश रासी का जो धनू राशी का जो पुरुष है और मेश रासी की जो महिला है वो काफी उत्साही जोड़ी बनाते हैं क्योंकि वो अपने नएने विचारों का आदान परदान करते रहते हैं अगर धनू राशी वाले पुरु accurate रखती है हर चीज में आपका ख्याल रखती है इसलिए इनका जो रिष्टा होता है वो बहुत अच्छा होता है क्योंकि धनू पुरुष बहुत इमानदार भी होता है गलप चीज बरदास्त नहीं कर सकता है इसलिए इनको अपने जीवन में कोई समस्या नहीं आती है बहुत मेश पुरुष और धनू महिला की जोड़ी हो तो ये रिष्टा स्वर्ग में बना माना जाता है दोनों के बीच में इतना अच्छा अदबूत सामज़स से रहता है एक दूसरे को समझते हैं बहुत ही ये मजाक्या प्रवर्टी के होते हैं हसमूख होते हैं अपनी जीवन क को ऐसी हसी में ये बिता लेते हैं मनुरंजन इनको पसंद होता है इनके अपने एक दूसरे के प्रती काफी आकर्शन होता है प्रसंद स्वभावके होते हैं और हमेशा अच्छे मूड में रहते हैं तो इस जीवन का ये पूरा आनद उठाते हैं इसलिए ये दोनों के जो रिष्टा है ये बहुत दिरगाई होता है बहुत अच्छा ये रिष्टा माना जाता है अब हम दूसरी राशी की जो बात करेंगे वो है सेहिंग राशी धनू राशी और सेहिंग राशी की कैसी जोड़ी बनेगी इन दोनों की जोड़ी जो है काफी रोमैंटिक जोड़ी इनका रिष्टा जो होता है काफी इस नहीं और रोमैंटिक होता है इन दोनों को एक दूसरे ये एक दूसरे के साथ काफी अच्छा स्वेतंत्र भाव से रहते हैं और नए-नए लोगों से मिलने का आनद ये लेते हैं तो अगर धनूराशी का पुरुष हो और सिहिंग राशी और धनु पुरुष थोड़ा दिलफेक होता है लेकिन दोनों की भावक प्रकरती होती है और ऐसे में उन दोनों की अनुकुलता बहुत अच्छी होती है ये अपनी दूसरे की कमियों को अंदेखा कर देते हैं और एक अच्छी जोड़ी बनाते हैं अगर धनु राशी की महिल और शिंग राशी का प्रोश हो तो कैसी रहेगी तो देखिए ये जोड़ी भी काफी अच्छी रहती है अच्छे से काम करती है क्योंकि इन दोनों में कई विश्यस्ताइं आपस में मिलती हैं सिहिंग पुरुष और धनु महिला को दोनों को ही सुर्खियों में रहना पिकाँ शुड़ी की बात करते हैं तो तीसरी राशी जो है वह मित्फून राशी तब तो दिखिए मित्फून और धनू थोड़े बहस के अच्छी ने होते हैं कि यह एक लंबे समय तक एक जगह एक व्यक्टि rugutana इनके के लिए हलागी थोड़ा कठेन होता है लेकिन ये शामिल सबी चीज़ों में होना चाहते हैं तो अगर धनु राशी का पुरुषों और मिथुन राशी की महिला हो तो कैसी जोड़ी रहेगी देखिए मिथुन राशी की जो महिला और धनु जो पुरुष होगा ये तेज बु पुरुषी होती है धनु राशी का पुरुष मिथुन महिला की जो प्रवर्तिया हैं उन्चे थोड़ा ऐस रक्षत जरूर महसूस करता है और रिष्टों में अनुकूलता बनी रहती है इनके मिथुन महिला का दिमाग धनु व्यक्ति दौरा बड़े सपने और द्रस्टिक कौन से भरा रहता है इस प्यार का मैच इन दोनों के बीच सामजस्य से बनता है क्योंकि कई सारे गुर्ण इन में बनते हैं और दूनों एक दूसरे को समझते भी हैं अगर धनू महिला हो और मिथुन पुरुष हो तो कैसा होगा तो देखिए इनका जो शुरुवाती आकर्ष पुरुष होती है और लेकिन समस्या जब आती है जब यह जो मिथुन राशी का पुरुष है यह बौधिक रूप से महिला के लिए कुछ रोक टोक करे तब यहां परिशानी आती है और खराब मूड दोनों में कटाक्ष और गुस्सा भर देता है लेकिन फिर भी यह जो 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 है वो है तुला राशी धनू और तुला के बीच में कैसी जोड़ी रहेगी तो एक तो यह जुडाव काफी अद्बुध रहता है क्योंकि देखिए तुला राशी संतुलन के लिए मानी जाती है सद्भा बनाय रखने के लिए मानी जाती है बुद्धी मानी भी होती है म पसंद करने वाले भी होते हैं तो अगर धनुराशी का पुरुष हो और तुला राशी की महिला हो तो कैसी जोड़ी होगी तो देखिए इन दोनों की जोड़ी को हम बहुत अच्छी जोड़ी कहेंगे दोनों के बीच में एक अधभुत जुड़ाब होता है और ये एक दूसर तुला महिला के सामने अपनी भावना अगर व्यक्त करते रहें तो बहुत अच्छा रिष्टा रहता है ये देखिए तुला राशी जो होती है वो बेहद आकरशक प्रेमी होती है भूग विलासिता की राशी माने जाते है क्योंकि शुक्र की राशी है तो ये जो है हमेशा धनू राशी के जातक को उसकी उदासी के समय में भी उसको हसाने में सक्षम रहते हैं और जो तुला राशी की महिला होती है वो धनू राशी के पुरुष पर बहुत द्रड़ विश्वास रखती है उसे हर खुशी देने के लिए तैयार होती है इसनेहे की बारिश करती है जिसके बल पर ये रिष्टा बहुत मजबूत बनता है और इसके विपरित अगर धनु राशी की महिला हो और तुला राशी का पुरुष हो तो तुला पुरुष धनु महिला से विवहा करेंगे तो बहुत भागशाली व्यक्ति होंगे इस जोड़ी को एक दूसरे के साथ प् लंबी समय तक नहीं होती है दोनों के बीच काफी अच्छी सामज़से होता है एक समझदारी होती है जिससे अपनी रिष्टो को ये काफी आगे तक लेकर जाते हैं इसलिए इनकी जोड़ी पी अच्छी मानी जाती है अब हम बात करेंगे आखिरी राशी कुम राशी के धार्मिक होते हैं भावनात्मक भी होते हैं बोधिक भी होते हैं तो अगर धनु राशी का पुरुष हो और कुम राशी की महिला हो तो कैसा रहेगा देखे धनु पुरुष कुम महिला के बीच हमिशा अच्छा सुख बना रहता है क्योंकि दोनों के बीच अच्छी समझदार होती है जीवन में ये विविधिता चाहते हैं जो इनको मिलती है एक दूसरे की च्छाओं को पूरा करने में भी ये सक्षम होते हैं पुरुष उन्हें बौधिक प्रेणा देते हैं और महिला भी उनकी रचनात्मक्ता को बढ़ाने में मदद करती है दोनों एक दूसरे को बे पूरुष हो तो कैसा रहेगा तो ये एक दोनों को सच्चा प्यार करते हैं और सच्छी खुसी पाने में इनकी कोशिश होती है इस समय जो इस्तरी जो धनू की इस्तरी है अकोम का पूरुष है उनको दोनों को ही सतरता पसंद होती है और यहां इनको देखो चिपको प्रकर पसंद नहीं होती जो कि अधिकतर महिलाँ में पाई जाती है धनूराशी के महिलाँ में तो जिसकी वजए से ये कभी-कभी नोकजोकी सितीन में बनती रहती है लेकिन इस दूसरे को प्रेम करते हैं रुपरता की जरूरत इनको बहसूज भी होती है तो ये रिष्टा भी जो ह हमने देखिए यहां बात नहीं की है उन राशियों के साथ ऐसा नहीं है कि उनका रिष्टा अच्छा नहीं होता है उनके साथ भी उनका रिष्टा अच्छा रहता है क्योंकि बहुत सी राशियां ऐसी देखी गई हैं जो इसके अलावा भी राशियों के साथ अच्छी जो रिष्टा होता है वो प्रेम और विश्वास पर आधारित होता है तो किसी के साथ भी ये रिष्टा प्रेम और विश्वास पर बनाया जा सकता है अच्छे से रहता है ये जो 30 के आधार पर है जो हमने आपको बताया है तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके भी बताएं और हमारी इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक भी करें और शेयर भी करें